Hello Guys, मैं हूँ Nehru STA DM दरवंगा में और इसे पोलो फिल्ड के नाम से भी जाना जाता है इसे पोलो फिल्ड इसलिए कहा जाता है क्योंकि राजा महाराजा इसमें पोलो खिला करते थे दरवंगा महाराज के समय में और देखिया व्यूज और गाइज यहां चल रहा है इंट्रेस्टिंग मैच और जरसी में वाइट कलर की जरसी में लोग खेलते हुए एक टीम है यहां बहुत सारी नेशनल मैचेस भी होते हैं जैसे कबड़ी के और भी बहुत सारे बास्केट बॉल क्रिकेट तो यहां मैच होता रहता है कॉलेज लेवल पे डिस्टिक लेवल पे और यह देखिये यहां पे बहुत अच्छी बॉलिंग और बैटिंग हो रही है और ये देखिए एक रन तो बहुत ही अच्छा मैच चल रहा है यहाँ पर और स्कूल डेज में हम लोग ऐसे ही मैच किलने आते थें बढ़ हमारे पास जर्सी नहीं होती थी और हर कोई सचिन बनने का सपना देखता था और यहाँ पर प्लेयर बैठे हुए बैटिंग के लिए तैयार अपनी पारी की इंतिजार में अनन बताएंगे स्कूर कितना चाहिए इतने के लिए और यहाँ सिक्स गया और सारे प्लेयर तानी बजाते हुए चालिस है चालिस रवन एक शक्का लगाया नहीं कि चौतिस रवन और मैं आ चुका हूं उपर इस्टेडियम के और आप देखिए इस्टेडियम का उपर से व्यूग अजिए इस्टेडियम धरी इस्टेडियम का उपरे इस्टेडियम का लगाया थारे इस्टेडियम के शवर देखिए अजिए झाल झाल और गाईज यह है पार्क पोलो फिल्ड के पास में जहां पर बच्चे आते हैं खेलने के लिए आईए आपको दिखाते हैं और गाईज यहां पर मचली जैसा कुछ बना रखा है इसाइद फाउंटेन है बड़ इसमें पानी है नहीं चलिए आगे दिखाते आपको झाल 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 और गाइज देखिए यह है टेनिस कोट फोलो फिल्ड के पास ही देखिए यहां पर लोग आते हैं टेनिस खेलने के लिए अभी यह बंद पर आवा है किसी कारण से और गाइज मैंने इस ब्लोग में दिखाया आपको पोलो फिल्ड पार्क और यह तेनिस कोट बताईएगा कैसा लगा कॉमेंट में लाइक शेर सब्सक्राइब और कॉमेंट थैंक्यों वाचिंग जसे हैंते हैं जसक में करहा कर दो शे मेंट में लाइब और क्वमेंटन के लाइब धर।